तो welcome back to another episode of franchise analysis. आज के इस एपिसोड में हम आपके लिए लेकर आए हैं एक धमाकेदार business model जो शायद आपने सुना होगा। बट हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जिस भी मॉडल में या जिस भी चीज़ में आप अपना एक भी रुपया इन्वेस्ट करोगे तो पूरी जानकारी लिए बिना नहीं करना चाहिए। और इसीलिए हमने आपके लिए पूरी जानकारी रिसर्च कर ली है और इसको रिसर्च को करने में बहुत सारा समय भी लगा। प्लस हमने कंपनी को अप्रोच किया, जो जो सवालों के आंसर हमें नहीं मिल पाए हमने कंपनी को अप्रोच करके भी पूछने की बहुत कोशिश करी। कुछ सवालों के जवाब हमें कंपनी से मिल गए और कुछ सवालों के जवाब नहीं मिले, उनको हमने और खुद की मेहनत से ही ढूंढने का कोशिश किया। और जो भी फैक्ट्स और फिगर्स मैं आपके सामने रखूंगा वो सारे फैक्ट्स और फिगर्स पब्लिकली अवेलेबल हैं या फिर आप कंपनी से डायरेक्टली फ़ोन पे पूछ के निकलवा भी सकते हैं। तो मैं आपको इस वीडियो में सिर्फ वो इन्फॉर्मेशन बताऊंगा जो हमें हमारी रिसर्च के दौरान मिली और सिर्फ वो सवाल आपके सामने रखूंगा जो एज अ कस्टमर या फिर एज एन इन्वेस्टर आपको ज़रूर पूछने चाहिए। अपना पर्सनल ओपिनियन मैं अपने पास ही रखूंगा, इस वीडियो में शेयर नहीं करूंगा। और मैं पहले ये भी बता देना चाहता हूँ, जैसा कि डिस्क्लेमर में आपने पढ़ लिया होगा कि हम लोग Labour Law Advisor किसी भी पर्टिकुलर कंपनी के अगेंस्ट नहीं है। हम सिर्फ एक पर्टिकुलर business model पे रिसर्च कर रहे हैं और उसी business model पे रन करने वाली दो कंपनीज catchypixels डॉट कॉम और gpixels डॉट इन, हमने इन दोनों कंपनीज पर भी हमारी रिसर्च करी है। तो मैं आपको सिर्फ इतना बताऊंगा कि जब आप एज अ कस्टमर या फिर एज एन इन्वेस्टर अपना एक भी रुपया लगाते हैं, वैसे इस केस में लाखों रुपये लगाते हैं, तो आपको ये सही सवालों के जवाब मिलने चाहिए। ये कंपनीज अपने कस्टमर्स को एक टीवी बेचती हैं, स्मार्ट एलईडी टीवी। अब वो साइज़ में डिफर कर सकता है, बयालीस इंच, बावन इंच, वो सारे प्लान्स अलग अलग हैं, बट एक टीवी बेचा जाता है। उस टीवी को इंसान अपने घर पे लगा सकता है या अपने किसी भी दुकान में या कहीं पे भी लगा सकता है और उसको हर रोज़ उस टीवी को गिवन टाइम स्लॉट में छः घंटे चलाना है। अब ऐसा करने पर कंपनी उस इंसान को हर महीने रेंट देती है सात हज़ार रुपये का। अब आपके मन में अगर ये डाउट आ रहा है कि भाई छः घंटे टीवी चलाने पे कोई कंपनी हमें सात हज़ार रुपये क्यों देगी, कंपनी का कहना यह है कि जब भी छः घंटे वो टीवी चलेगा तो उसमें कुछ ऐड दिखाई जाएंगे। वो एड्स अलग अलग कंपनियों के होंगे, जैसे नेस्ले हो गया, रेजर पे हो गया, आईसीआईसीआई बैंक। तो ऑब्वियसली जो कंपनियां अपना एड catchy pixel या जी पिक्सल के टीवी पर चलवाना चाहती हैं वो उनको पैसा देंगी और वहां से कंपनी का रेवेन्यू आएगा और उसी रेवेन्यू में से मंथली रेंटल सात हज़ार रुपये का आपको दे दिया जाएगा। अब ये सात हज़ार जो फिगर है ये catchy pixel का है, ये जी पिक्सल्स में पाँच हज़ार है और अलग अलग प्लान पर भी डिफर कर सकता है। As of making this video मैं आपको वही नंबर बता रहा हूँ जो आज की डेट में वैलिड है। तो मैं catchy pixels की अगर बात करूं तो यहाँ पे अप्रैल से पहले पहले तक इक्यावन हज़ार रुपये में एक टीवी बेचा जाता था, जिस टीवी को चार घंटे चलाना पड़ता था महीने के बाईस दिन और रेंट मिलता था पाँच हज़ार रुपये। अब अप्रैल के बाद से ये टीवी का प्राइस बढ़ाकर कर दिया गया है एक लाख एक हज़ार रुपये, जिसको एक दिन में छः घंटे चलाना पड़ेगा, महीने में बाईस दिन चलाना पड़ेगा और रेंट जो मिलेगा वो पाँच हज़ार की बजाय सात हज़ार मिलेगा। और ये जो मंथली सात हज़ार रुपये हैं ये कंपनी कहती है कि आपको सात सालों तक ही दिए जाएंगे। अब इससे पहले कि आपके मन में ये सवाल आए कि कंपनी को पता कैसे चलेगा हमने छः घंटे टीवी चलाया, हम तो चीटिंग कर लेंगे, तो ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि वो स्मार्ट एलईडी टीवी है, उसके अंदर एक एप्लीकेशन इंस्टॉल होगी, आपके फ़ोन में भी एक एप्लीकेशन इंस्टॉल होगी, तो जितनी देर भी आप टीवी चलाओगे वो आपके फ़ोन की ऐप में भी बता देगा कि आपका टीवी आज के दिन इतने घंटे चला है। और इसमें अगर कस्टमर किसी दूसरे इंसान को रेफर कर देता है और उसको टीवी बिकवा देता है तो चार परसेंट की रेफरल इनकम भी है, एज पर कंपनी डेटा। ये मैंने सिर्फ catchypixels डॉट कॉम के बारे में बताया है। gpixels डॉट इन में ये नंबर कुछ ऊपर नीचे जरूर हो सकते हैं, बट business model लगभग सेम है। अब ये दोनों ही कंपनियां अपने इसी मॉडल की फ्रेंचाइजी भी दे रही हैं। तो ये फ्रेंचाइजी अगर आपको लेनी है तो उसके लिए आपको खर्च करने पड़ेंगे पाँच लाख रुपए। तीन लाख उसमें से नॉन रिफंडेबल है, जिसके बदले आपको लैपटॉप, ऑफिस में लगाने के लिए एक LED, standee, office branding, notepad, pamphlets, back end support, automated software, live tracker app दी जाएगी। और इसमें ऑफिस स्पेस की रिक्वायरमेंट है 200 से 500 स्क्वायर फीट। अब इसमें दो लाख रुपए जो हैं वो रिफंडेबल हैं और जो पर टीवी आपको कमीशन मिलेगा वो चार हज़ार रुपये और सात परसेंट पर एलईडी मिलेगा। अब हो सकता है ये नंबर आज की डेट में थोड़ा सा बढ़ गया हो, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया एक अप्रैल के बाद catchy pixels डॉट कॉम ने टीवी का प्राइस बढ़ाया, कमीशन भी बढ़ाया, तो हो सकता है फ्रेंचाइजी कमीशन भी बढ़ाया हो, तो आप ये मानकर चलिए। अब इसमें रॉयल्टी का भी स्ट्रक्चर है। अगर आप एज अ फ्रेंचाइजी ओनर ग्यारह टीवी मिनिमम भेज देते हो तो आपको हर महीने दो परसेंट की रॉयल्टी मिलेगी और जैसे जैसे आप और टीवी बेचते जाओगे तो आपकी रॉयल्टी का जो परसेंटेज है वो बढ़ता जाएगा, पर ये दस परसेंट से ज़्यादा नहीं हो सकता। अब वीडियो में थोड़ा सा भी आगे बढ़ने से पहले मैं आपको फिर से रिमाइंड करा देता हूँ कि Labour Law Advisor किसी कंपनी के अगेंस्ट नहीं है और ना ही किसी पर्टिकुलर business model के अगेंस्ट है। बट एज अ कस्टमर या एज एन इन्वेस्टर जब एक लाख रुपए का टीवी या फिर पांच लाख रुपए की फ्रेंचाइजी की बात आती है तो ये बहुत बड़ा डिसीजन होता है और इस डिसीजन को लेने से पहले पूरी रिसर्च करना सबकी जिम्मेदारी होनी चाहिए। और इसीलिए हमने franchise analysis सीरीज बनाई है ताकि आपको इन्वेस्ट करने से पहले पूरी जानकारी हो। तो ऑफकोर्स हमने कंपनी वालों से भी फोन करके बात करी है, इनफैक्ट हमने एक फ्रेंचाइजी ओनर से भी बात करी है जिनका नाम मैं आपको नहीं बता सकता बिना परमिशन के, और हमने कुछ कंपनीज को भी रीच आउट करने की कोशिश करी जिनका एड इनके टीवी पर दिखाया जाता है। और सैडली जब हमने कंपनी को फोन करके ये सारे क्वेश्चन पूछने की कोशिश करी तो कंपनी ने उन क्वेश्चंस का आंसर देना जरूरी नहीं समझा और हमसे ढंग से बात भी नहीं करी। आई होप वहां से ज्यादा कोऑपरेशन मिलता, बट सैडली नहीं मिला। तो ये क्वेश्चंस और ये डाउट्स मैं इस वीडियो के थ्रू आपके सामने रखूंगा। तो एक बार कंपनी का रेवेन्यू मॉडल डिस्कस करते हैं। catchypixels डॉट कॉम की वेबसाइट पे एक आर्टिकल दे रखा है। उस आर्टिकल में ये साफ-साफ लिखा है कि जो भी कंपनी catchy pixel के टीवी पर अपना ऐड चलवाना चाहती है उस कंपनी से चार्ज किया जाता है पैंतीस रुपये पर मिनट पर टीवी के हिसाब से। तो मैं अप्रैल के बाद का नंबर नहीं देख रहा क्योंकि अप्रैल के बाद टीवी छः घंटे चलने लग गया था, बट अप्रैल तो अभी अभी निकला है, एक ही महीना हुआ है और कंपनी को दो साल हो चुके हैं business में। तो अप्रैल से पहले जब टीवी चार घंटे ही चलता था तो मैं चार घंटे लेकर ही कैलकुलेशन करता हूँ। तो पैंतीस रुपये एक मिनट के चार घंटे में होते हैं दो सौ चालीस मिनट, तो दो सौ चालीस इंटू पैंतीस हो गया आठ हज़ार चार सौ रुपये। ये कमाई कंपनी करेगी एक टीवी से एक दिन में। अब आप ये सोच रहे हो कि भले ही कंपनी का टीवी चार घंटे चलेगा या छः घंटे चलेगा, बट कंपनी के पास इनफ ऐड होने चाहिए चलाने के।
Sir normally we are dealing with MNCs only right now. हमारे स्लॉट्स फुल हैं एडवर्टीजमेंट के because we are having limited slots.
अच्छा अच्छा अच्छा।
अभी टीवी चलता है बाईस दिन, तो मैं महीने के हिसाब से तीस दिन का कैलकुलेशन ना करते हुए बाईस से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो एक लाख चौरासी हज़ार आठ सौ रुपये कमा के देगा एक टीवी एक महीने में। अब मैं इसको कर देता हूं बारह से मल्टीप्लाई, तो एक टीवी बाईस लाख सत्रह हज़ार छह सौ रुपये कमा के देगा एक साल में।
अब ऑब्वियसली क्वेश्चन ये आना चाहिए कि आखिरकार आज तक कंपनी ने कितने टीवी बेच दिए हैं। catchypixels डॉट कॉम पर जाएं और आपको वहां पर एक पॉपअप मिलेगा जहां पर लिखा हुआ है we completed two years with ten thousand two eighty seven happy customers. और एक कस्टमर हो सकता है एक से ज़्यादा टीवी भी ले ले और इनफैक्ट लिए हैं।
कंपनी को दो साल ही हुए मार्केट में, हम्म। दो साल में डेढ़ सौ से ज्यादा फ्रेंचाइजी आप खुद ही सोच सकते हैं सर, और पंद्रह हजार से ज्यादा कस्टमर हैं अभी हमारे।
बट क्योंकि कंपनी की वेबसाइट पर दस हज़ार टू एटी सेवन कस्टमर्स लिखा है तो मैं ऐसा मान लेता हूं कि मिनिमम दस हज़ार टू एटी सेवन टीवी तो बेच ही चुकी है कंपनी। तो उसके हिसाब से मैं बाईस लाख सत्तर हज़ार छः सौ को मल्टीप्लाई कर दूंगा ten thousand two eighty seven से, तो नंबर आएगा दो हज़ार दो सौ इक्यासी करोड़। दो हज़ार दो सौ इक्यासी करोड़।
तो आप खुद सोच सकते हैं कंपनी का ग्रोथ कितना है।
मैडम जी ट्रस्ट मी, पूरे दिमाग पर जोर देकर सोचने की कोशिश ही कर रहा हूं मैं। फिर मैंने सोचा कि यार इसको कंपेयर किया जाए कि बाकी बड़ी-बड़ी कंपनियों से ये कंपनी कहाँ टकराती है। तो मैंने ओला का रेवेन्यू निकाला दो हज़ार उन्नीस का। ओला का रेवेन्यू आता है पच्चीस सौ करोड़। ज़ीरोधा का जो अपने आप को number one stock broker of India claim करते हैं, उनका रेवेन्यू आता है दो हज़ार उन्नीस का साढ़े आठ सौ करोड़। और बाईजूस जो जिनके ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान है, आई होप आपको बाईजूस का नाम पता हो, तो बाईजूस का जो दो हज़ार उन्नीस का रेवेन्यू है वो है चौदह सौ तीस crore. And to put it in perspective, मैंने इंडियन एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री का टोटल मार्केट शेयर निकाला जो कि आता है अड़सठ हज़ार चार सौ पचहत्तर करोड़। इसमें से मैं अगर सिर्फ टेलीविजन का शेयर निकालूं तो वो थर्टी नाइन परसेंट आता है, यानी छब्बीस हज़ार आठ सौ करोड़। मतलब अभी भी आपको समझ नहीं आया तो मैं आपको लेमैन टर्म्स में बताऊं तो पूरे देश में जितनी भी एड्स हैं और पूरे देश में जितनी भी कंपनीज हैं, सबका जो टर्नओवर है वो मिलाकर के अगर छब्बीस हज़ार करोड़ है तो उसमें से एक अकेली कंपनी साढ़े आठ परसेंट मार्केट शेयर लेकर बैठी है दो हज़ार दो सौ इक्यासी करोड़ पे। अब मैं इस नंबर पे इतना स्ट्रेस इसलिए भी कर रहा हूं क्योंकि जब आप इतनी बड़ी कंपनी बन जाते हो, जब आप करोड़ों में खेलने लगते हो, तो कहीं ना कहीं मीडिया में आपका नाम आ ही जाता है। इनफैक्ट जब बड़ी-बड़ी कंपनीज अपना रेवेन्यू रिपोर्ट करती हैं तो मेजर न्यूज़पेपर्स उनका न्यूज़ बना देते हैं कि बाईजूस ने अपना रेवेन्यू रिपोर्ट किया, ओला ने अपना रेवेन्यू रिपोर्ट किया। आफ्टर ऑल ये नंबर मैं न्यूज़ में से ही निकाल के बता रहा हूँ। तो it is very shocking to see कि catchy pixels जैसी बड़ी कंपनी का मीडिया में एक भी मेंशन नहीं है। इनफैक्ट बड़ी-बड़ी कंपनीज जिनके पास करोड़ों रुपए का फंड होता है वो जनरली एक ब्रांड एम्बेसडर को भी हायर करते हैं। जैसे बाईजूस ने शाहरुख खान को लिया अपना एड कैंपेन चलाने के लिए। ऑफकोर्स करोड़ों रुपया खर्च किया होगा, बट करोड़ों हैं तभी तो खर्च किया। And of course I am in no way saying कि जिस कंपनी के पास बहुत सारा पैसा होता है उसको ये सब चीज़ें करनी चाहिए। ऑफकोर्स मेरी मर्जी है, अगर मैं करोड़ों रुपए कमा रहा हूँ और मैं एक भी रुपया खर्च करके अपना नाम मीडिया में नहीं लाना चाहता तो वो मेरी इच्छा है। बट मुझे शिकवा है तो Economic Times, Business Insider, Business Standard जैसे Business न्यूज़पेपर्स से, क्योंकि उन्होंने इतनी बड़ी Business न्यूज़ को कवर क्यों नहीं किया। अच्छा, ये तो कंपनी का एक सोर्स ऑफ रेवेन्यू है। कंपनी ने क्लेम किया है कि उन्होंने ten thousand two eighty seven TV बेचे हैं, और अगर मैं पुरानी रेट से, अ, कैलकुलेशन करूं यानी इक्यावन हज़ार, क्योंकि टीवी का रेट अभी रिसेंटली बढ़ा है एक लाख एक हज़ार, तो उससे कैलकुलेट करना गलत होगा। तो कंपनी ने बावन करोड़ छियालीस लाख सैंतीस हज़ार रुपये, अ, टीवी बेचकर भी कमाए हैं। अभी ये टीवी का प्राइस कुछ, कुछ महीनों पहले पैंतालीस हज़ार रुपये भी था, तो अगर आप उससे कैलकुलेट करना चाहते हैं तो वो भी आपकी इच्छा है। मेरा काम था आपको ये बताना।
जी सर, हमारी जो है ओवरऑल इंडिया में डेढ़ सौ से ज्यादा फ्रेंचाइजी है इस टाइम।
और साढ़े सात करोड़ की कंपनी ने अभी तक फ्रेंचाइजी भी सेल कर दी है, क्योंकि कंपनी ने बोला कि उनकी डेढ़ सौ से ज़्यादा फ्रेंचाइजी हैं और पर फ्रेंचाइजी पाँच लाख रुपए बनते हैं।
अब मैं यहाँ पर अपने डाउट्स या ये कह लीजिए अपने ऐसे सवाल रखूंगा जिनके जवाब मुझे ढूंढने में थोड़ी सी दिक्कत हुई और कंपनी ने हमें कॉपरेट नहीं किया। तो पहला जो डाउट आता है वो आता है एड रेट्स को लेकर। कंपनी ने बोला कि हम एक मिनट के पैंतीस रुपये चार्ज करते हैं, पैंतीस रुपये पर मिनट पर टीवी है। तो अगर कोई ऐसी कंपनी जिनको इनके सारे टीवीज़ पर एक मिनट का ऐड देना है एक दिन के लिए, तो उस कंपनी को खर्च करने पड़ेंगे तीन लाख साठ हज़ार रुपये। अब ये इंडस्ट्री के एड रेट से इतना ज़्यादा मैच नहीं करता है। और दूसरा जो फैक्ट है वो ये है कि हर कंपनी जिसको अपना ऐड चलाना होता है वो अपने पैसे पे ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न कैसे कमाए वो इसके बारे में सोचती है। तो अगर मैं 2013 की रिपोर्ट देखूं, स्टार प्लस पे 10 सेकंड का ऐड चलाने के देने पड़ते थे दो लाख रुपए। तो आज तो 2020 चल रहा है, स्टार प्लस के रेट आसमान छू रहे होंगे। यानी 10 सेकंड का ऐड चलाने के लिए अगर मैं अज्यूम भी कर लूँ कि दो लाख रुपए देने पड़ते हैं तो वो काफ़ी प्रॉफिटेबल डील होगी हर एडवर्टाइजर के लिए, क्योंकि स्टार प्लस को देखने वाले लोग कितने हैं, करोड़ों में हैं। तो मुझे ये पता है कि अगर मैं दो लाख रुपए खर्च करके स्टार प्लस पे दस सेकंड का भी ऐड दूंगा तो उसको करोड़ों लोग देखेंगे। बट यहीं एक मिनट का भी ऐड मैं बनाऊं और catchy pixels के टीवी सारे टीवीज पर चलाऊं और तीन लाख साठ हज़ार रुपए खर्च करूं तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा ten thousand two eighty seven screens तक ही पहुंच सकता हूं। तो एक तरफ जहां दो लाख में मैं करोड़ों लोगों तक पहुंच सकता हूं, वहीं दूसरी तरफ मैं साढ़े तीन लाख रुपए लगाकर भी ग्यारह हज़ार लोगों तक भी नहीं पहुंच पा रहा। और एक और फैक्ट जो मुझे बार बार परेशान कर रहा है वो ये है कि जब हमने catchy pixels में फ़ोन करके इनका business model समझा तो कंपनी ने खुद अपने मुंह से ये एडमिट किया,
बस ऐड चलाने हैं और कुछ नहीं करना है इसमें।
आपको जिस एड ऑन करनी है बस वो चलती रहेंगी चार घंटे और बस
हम्म। हमको देखना जरूरी है क्या बैठ के सामने देखना?
नहीं नहीं देखना कंपलसरी नहीं है सर, आपको चलाना कंपलसरी है।
Which is exactly the problem. अभी एक बार आप अपने नॉर्मल टीवी की तरफ आइए और मुझे ये बताइए कि जब आप कोई मूवी देखते हैं टीवी पे तो आप उस मूवी के बीच में उठ के कुछ काम करने जाते हैं या जब ऐड आता है तब काम करने जाते हैं? मेरा एग्जांपल दूं तो अगर मैं खाना खाते खाते कुछ देख रहा हूं और खाना खत्म हो चुका है तो मैं गंदे हाथ लेके ऐसे का ऐसे बैठा रहता हूं जब तक कि ऐड ना आ जाए, और फिर ऐड आती है तो फटाफट उठ के जाता हूँ, हाथ धो के आता हूँ। पर कभी कोई इंसान ने ऐसा किया है कि मैं ऐड में बैठा रहूँ ताकि मेरी ऐड मिस ना हो? तो ये बात हर कंपनी को पता होती है अच्छे से। तो इनफैक्ट जो कंपनी दो लाख रुपए खर्च करके स्टार प्लस पे ऐड दे भी रही है वो भी ये माइंड में ये बात जानती है कि हो सकता है सारे के सारे लोग वो ऐड ना देखें। तो ऐसा टीवी जो छः घंटे सिर्फ ऐड ही ऐड दिखाएगा, वो ऐड कौन देख रहा है? तो अगेन मैं ये नहीं कह रहा कि इस टीवी पर कोई अपना ऐड नहीं चलवाता, मुझे क्या पता चलवाते होंगे, बट मैं ये पूछना चाह रहा हूँ ये ऐड चलाने से उस पर्टिकुलर कंपनी को क्या फ़ायदा हो रहा है, which I am failing to see. और आज के डिजिटल ज़माने में अगर मैं इंटरनेट एड्स की बात करूँ, फेसबुक पे, गूगल पे, तो कॉस्ट पर क्लिक चलता है वहाँ पर, और वो कॉस्ट पर क्लिक भी एक रुपया मैक्सिमम चली जाती है। और अगर मैं पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपये का भी कैंपेन बनाऊं तो मैं कुछ हज़ारों लोगों तक तो ऐसे ही पहुंच गया। तो आप catchy pixels के टीवी देश भर में कुछ लाखों या करोड़ों में होते तो ये बात समझ आती, बट ना तो इसको देखने वाली जनता बहुत है, ना कंपनी एनकरेज कर रही है अपने यूजर्स को कि आपको छः घंटे बैठ के ऐड देखनी है, which is kind of impractical as well. अगला मैं आपको एक फैक्ट बता रहा हूँ, catchypixels डॉट कॉम के टीवी पर नेस्ले इंडिया का ऐड दिखाया जाता है as of making this video. हो सक, हो सकता है इस वीडियो के पब्लिश होने के बाद नेस्ले का ऐड दिखाया ना जाए, तो इसलिए मैं पहले ही क्लियर कर रहा हूँ कि पहले दिखाया जाता था। और हमारे पास टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन भी है जिसमें कंपनी ने अग्री किया है कि नेस्ले का ऐड उनके पास दिखाया जाता है। तो हमने नेस्ले इंडिया को सीधा ईमेल करके पूछ लिया कि क्या आपने catchy pixels के टीवी पर अपना ऐड दिया है, तो उनका रिप्लाई आया,
Mrs Jain, I would like to inform you that Nestle Do not uh, advertise such uh, TVs or brands.
Hmm.
So this is totally a fake advertisement. And if you want to know about the advertisement which Nestle do, it we have our official pages on Facebook, on YouTube, on Instagram, where we post. We have uh, we have our tie-ups with the reputed TV channels.
Hmm hmm hmm.
So uh, I'm assuring you that this is a fake advertisement. Nestle is not sponsoring them.
तो ये डाउट अगेन हमने catchy pixels में फ़ोन करके पूछ लिया कि नेस्ले इंडिया ने मना कर दिया कि उन्होंने आपको कोई ऐड नहीं दिया।
तो इसमें आपका क्या कहना है?
Sir, I have we have received advertisement from our vendor.
विच हाँ नहीं which vendor sir which vendor ठीक है।
There are three vendors, Salat Enterprises from Mumbai, Otsuka International and Armaville Advertisement.
Okay.
तो catchy pixels ने हमें तीन वेंडर्स के नाम बताए। अब शॉकिंग फैक्ट ये है कि नेस्ले इंडिया ने इन तीनों वेंडर्स के नाम तो बोले ही नहीं, क्योंकि नेस्ले इंडिया की लैंग्वेज ये थी कि हमारा एड सिर्फ इन इन जगहों पर जाता है और उन जगहों में इन वेंडर्स के नाम नहीं थे।
No, no, no. We do not have any association with such uh, sponsorships or such brands.
Hmm.
And uh, we Nestle only advertise through our official websites only.
तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा डाउट है जो catchy pixels के रिप्रेजेंटेटिव ने क्लियर करने से मना कर दिया। उन्होंने हमें फ़ोन पर आ, सही से कॉपरेट नहीं किया और ढंग से बात नहीं करी, बट खैर छोड़ो। तो इसीलिए मैं ये सवाल आपके सामने रख रहा हूँ। अगला जो फैक्ट है, जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि कंपनी का कंपनी के ही दिए हुए नंबर्स के अकॉर्डिंग रेवेन्यू है सवा दो हज़ार करोड़ से ज़्यादा, और इतनी बड़ी कंपनी होकर अगर वो अपनी लेटेस्ट बैलेंस शीट फाइल ना करे और ड्यू डेट निकलने के भी छः महीने हो चुके हैं, आज तक वो बैलेंस शीट फाइल ना हो, तो ये अपने आप में एक डाउट पैदा करने वाली बात हो सकती है। और बाय द वे, अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये मुझे कैसे पता कंपनी ने बैलेंस शीट फाइल करी है या नहीं, तो ये पब्लिकली अवेलेबल इन्फॉर्मेशन होती है। आप या तो जाएँ मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स की वेबसाइट पर, या आप थर्ड पार्टी वेबसाइट्स पर भी जा सकते हैं, जैसे टॉफलर, क्लियर टैक्स, जोबा कॉर्प एटसेट्रा। ये काफ़ी रेप्यूटेड वेबसाइट है। किसी भी कंपनी का नाम टाइप करेंगे, बाईजूस का टाइप करके देख लीजिए, ओला का टाइप करके देख लीजिए, जीरोधा का टाइप करके देख लीजिए, या छोटी कंपनीज का भी टाइप करके देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि इन कंपनियों ने अपना बैलेंस शीट फाइल किया है या नहीं किया है। और काफ़ी सारी कंपनी की इन्फॉर्मेशन भी मिल जाती है, जैसे PAN number, TAN number, CIN और incorporation, name of directors, promoters etcetera, जो बाय the way catchy pixels ने अपनी खुद की वेबसाइट पर ही डाल रखी है। तो catchy pixels की जो पेरेंट कंपनी है उसका नाम है डोरोटाइजर्स मीडिया प्राइवेट लिमिटेड, जो 2018 में एस्टैब्लिश हुई थी। और मैं इसी कंपनी की बात कर रहा हूँ कि इस कंपनी ने अपनी लेटेस्ट बैलेंस शीट फाइल नहीं करी है और छह महीने ऑलरेडी बीत चुके हैं ड्यू डेट को गए हुए। और एक और कंपनी है डोरोटाइजर्स एड मीडिया लिमिटेड। अभी इनमें वर्ड्स का फर्क है, बट ये डोरोटाइजर्स एड मीडिया लिमिटेड सितंबर 2019 में ही बनी है, तो इसके बारे में ऐसा बोलना कि इसने अभी तक बैलेंस शीट फाइल नहीं करी है थोड़ा गलत रहेगा, तो मैं वो मेंशन नहीं कर रहा हूँ। अब कंपनी ने यह भी बोला कि ये जो catchy pixels जो ब्रांड है ये दो साल हुआ है इंडिया में आए हुए, बट ये ओरिजिनली यूके का ब्रांड है और इंडिया में ये डोरोटाइजर्स के अंडर काम कर रहा है। तो हमारी रिसर्च के अकॉर्डिंग हमें यूके में इस पर्टिकुलर ब्रांड की कोई पेरेंट कंपनी नहीं मिली है और सेम नाम से जो यूके में कंपनी थी वो दो साल पहले बंद हो चुकी है company check dot co dot U K के अकॉर्डिंग। अगर आप और भी वेबसाइट्स पर सर्च करना चाहें तो आप कर सकते हैं। I am sure आपको catchy pixel लिमिटेड दो साल पहले बंद हुई दिखाई देगी। अगला जो डिस्टर्बिंग फैक्ट है वो ये है कि जो catchy pixels कंपनी है उसकी वेबसाइट पर एक आर्टिकल दे रखा है। उस आर्टिकल में ये लिखा है कि इनकी जो एशिया ब्रांच की जो सीईओ हैं उनका नाम है रीवा कार्लसन और ये फोटो लगा रखी है, आप ध्यान से देख लीजिए, फोटो है, नाम है रीवा कार्लसन।
अब मैंने क्या किया, पता नहीं यार, ऐसे हम हर बार नहीं करते, बट मेरा अब क्योंकि इतने सारे मुझे फैक्ट्स ऑलरेडी मिल चुके हैं तो मैंने सोचा इस फोटो को एक बार गूगल पे सर्च कर लिया जाए। तो जैसे ही मैंने इस फोटो को सर्च किया तो पता चलता है कि ये फोटो एक लिंक्डइन प्रोफाइल पे लगी हुई है और वहां पर नाम लिखा हुआ है बर्नाडेट फार्गो और इनके पोजीशन पे लिखा हुआ है कि ये वाइस प्रेसिडेंट हैं वेल्स फार्गो होम मॉर्टगेज की पिछले पंद्रह सालों से। अब या तो ये रीवा कार्लसन हो सकती हैं या ये बर्नाडेट फार्गो हो सकती हैं।
अब एक ही शक्ल के दो लोग मैंने रियल लाइफ में तो नहीं देखे, हाँ मूवीज में ज़रूर देखे हैं। क्या बात कर रहा है बे, अपन दोनों की शक्ल भी तो सेम है। अबे मैं रियल लाइफ की बात कर रहा हूँ, रियल लाइफ में तू और मैं एक ही लोग हैं।
हाँ। क्योंकि catchy pixels और gpixel दोनों की वेबसाइट पर पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो आपको फ्रेंचाइजी की डिटेल लेने के लिए इनको कॉल करना पड़ता है। कॉल के बाद वो आपको एक पीपीटी सेंड करते हैं। तो catchy pixels की जो पीपीटी है वो मेरे पास है।
और उसमें आवर टीम नाम से चार लोगों की फ़ोटो दे रखी है, जिसमें जो पहले इंसान है ब्लेस पास्कल, उनकी फ़ोटो को अगर सर्च करें तो ये same to same photo destinations dot co dot U K पे एक आर्टिकल पे छपी हुई है और वहाँ पर इन अंकल जी का नाम लिखा है स्वेन हेनिगर। अब अगेन या तो ये स्वेन हेनिगर हो सकते हैं या फिर ये ब्लेस पास्कल हो सकते हैं।
और आपको पता है एक मस्त फैक्ट, मैं थोड़ा सा ऑफ टॉपिक जा रहा हूँ बट काफ़ी इंटरेस्टिंग है। ब्लेस पास्कल नाम के सिक्सटीन्थ सेंचुरी में एक फ्रेंच मैथमेटिशियन हुआ करते थे और उनका एक फेमस कॉन्सेप्ट है पास्कल्स ट्रायंगल, जो काफ़ी लोगों को मैथ्स में पढ़ाया भी जाता है। और उनकी मुझे कुछ लाइनें बहुत पसंद है। अर्ज किया जाए, we know the truth not only by reason but also by the heart.
Similarly इनके राइट में जो आंटी जी हैं मार्था जेनी, ये भी अगर आप फोटो सर्च करेंगे तो ये एक स्टॉक फोटो निकल कर आएगी जो कि आराजोजा डॉट कॉम के अबाउट अस पेज पे भी लगी हुई है।
और ऑनेस्टली अगर मेरी टीम के किसी बंदे ने मेरी वेबसाइट पर ऐसी फोटो डाली होती ना तो मैं उसको कच्चा चबा जाता, <laughs> क्योंकि मार्था जी तो ऐसे पीछे हो रही है और उनके मुंह पे कोई तीसरा बंदा आके चौथे बंदे से हाथ मिला रहा है। मतलब मार्था जी ने कैसे अग्री कर लिया ऐसी फोटो छपवाने में, मेरे को समझ नहीं आ रहा।
और अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे कॉरपोरेट फोटोज़, Business कल्चर, ऐसे कीवर्ड्स, तो आपको पता चलेगा कि इस टाइप की बहुत सारी फ़ोटोज़ अवेलेबल हैं काफ़ी सारी स्टॉक वेबसाइट्स पर। और अगर gpixels डॉट इन की बात करें तो उनकी वेबसाइट पर भी कुछ ऐसा ही देखने को मिलता है। वहाँ पर आवर वर्क स्टेशन नाम से एक फ़ोटो डाल रखी है जो सुपर डुपर हाईटेक फ़ोटो लगती है। उस फोटो को भी अगर गूगल पे सर्च करेंगे तो वो स्टॉक फोटो निकल कर आती है जो रेडिफ डॉट कॉम और वायर डॉट इन के इन आर्टिकल्स पर भी छपी हुई है।
मैं ये वीडियो पब्लिश करने ही जा रहा था, बट मैंने सोचा पब्लिश करने से पहले एक बार फिर से सारी चीज़ों को मैं वेरीफाई कर लेता हूँ। तो मैं gpixels डॉट इन पे गया और जो पुरानी काले पीले रंग की वेबसाइट थी वो अब जा चुकी है, उसकी जगह आई है एकदम प्रोफेशनल लुकिंग एस्थेटिक वेबसाइट। मतलब मैं देख के इंप्रेस हो गया, बहुत अच्छी वेबसाइट बनाई है, ये तो मानना पड़ेगा। बट वहाँ पर फिर मैंने स्क्रॉल किया तो our team of dedicated professionals में चार लोगों की फोटो डाल रखी है और उनके नाम लिखे हुए हैं। तो मैंने फिर से इन फोटोज को गूगल पे सर्च कर लिया। जैसे ये विवेक सिंह है, ये लगते तो फिरंगी है बट नाम इंडियन है, तो मैंने इनकी फोटो से शुरुआत करी। मैंने सर्च किया गूगल पे तो मुझे पता चला कि ये भी एक स्टॉक फोटो है जो फ्री पिक डॉट कॉम पे अवेलेबल है। सिमिलरली बाकी सारी फोटोज भी स्टॉक फोटो हैं, अगर आप सिमिलर कीवर्ड सर्च करोगे तो आपको ये फोटोज भी मिल जाएंगी। बट मेरी रिसर्च यहाँ पे खत्म नहीं हुई, मुझे एग्जैक्टली वो वेबसाइट की टेम्पलेट मिल गई जिस टेम्पलेट को यूज करके gpixels ने ये वेबसाइट बनाई है। वो टेम्पलेट अवेलेबल है bootstrap made
डॉट कॉम पे और इस टेम्पलेट का नाम है लूमिया। और ये टेम्पलेट मुझे पर्सनली बहुत पसंद आई। अगर आपको भी अपने Business के लिए कोई वेबसाइट बनानी है तो आप ये फ्री टेम्पलेट यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छी है। एनीवे, इस टेम्पलेट को मैंने स्क्रॉल किया तो इसमें जो टीम का सेक्शन है वहां पर ये तीनों स्टॉक फोटोज लगी हुई हैं। एंड ऑफकोर्स एक वेबसाइट टेम्पलेट में हमेशा स्टॉक फोटोज ही यूज़ करी जाती हैं। जो Business उस टेम्पलेट को यूज़ करके अपनी वेबसाइट बनाता है वो उन फोटोज को रिप्लेस कर देता है असली फोटोज से, बट gpixels ने ऐसा नहीं किया। तो यहाँ पर विलियम एंडरसन बन चुके हैं Vivek Singh, Walter White, by the way Walter White Breaking Bad में प्रोटैगनिस्ट का नाम था अगर आपको याद हो तो। तो वॉल्टर वाइट बन गए हैं फिलिप अमोहा और सैरा जेंसन बन चुकी है साक्षी डिक्रूज। और इन्होंने तीन की जगह चार टीम मेंबर्स ऐड किए हैं। जो चौथी फोटो है वो भी स्टॉक फोटो है और इनका नाम दिया है वर्षा केडिया। वी बड़ा करना भूल गए शायद।
आगे बढ़ते हैं। catchy pixels का जो यूट्यूब चैनल है वो हमने देखा, वहाँ पर अलग-अलग वीडियोस हैं अलग-अलग कंपनी के एड्स के, जैसे व्हाट्सएप, गूगल, मान्यवर, पेप्सी, एटसेट्रा एटसेट्रा। अब थोड़ा सा एक और मन में डाउट ये पैदा होता है कि जब कंपनी का रेवेन्यू सवा दो हज़ार करोड़ से ज़्यादा है, कंपनी के पास पैसा है, तो आज तक कंपनी का कोई प्रोफेशनली शॉर्ट एड क्यों देखने को नहीं मिला, ना ही TV पे ना ही इंटरनेट पे। और क्या ये एथिकल है किसी दूसरी कंपनी का एड यूज़ करके नीचे अपनी ब्रांडिंग लगाना और किसी दूसरी कंपनी के एड के सहारे अपनी मार्केटिंग करना? अगर मेरी कंपनी सवा दो हज़ार करोड़ रुपए कमा रही होती तो मैं अमिताभ बच्चन को लाकर एक प्रोफेशनल एड तो पक्का बनवा लेता, क्योंकि बचपन से इच्छा है अमिताभ बच्चन जी से मिलने की, और सिर्फ एज अ फ़ैन नहीं मिलना पड़ता, as a businessman, as an entrepreneur मिलना पड़ता, तो वो एक अलग ही आ, मेरे लिए थ्रिल की बात होती। बट मेरी कंपनी नहीं है, क्या कर सकते हैं। अगला जो मेरे पास सवाल है वो ये है कि कंपनी ने अप्रैल के बाद पचास हज़ार से सीधा एक लाख एक हज़ार रुपये कर दिया अपने टीवी का प्राइस। ये मैं catchy pixels के बारे में बोल रहा हूँ। तो जनरली जब कंपनी अपना सर्विसेज का प्राइस सीधा डबल कर देती है तो उसके पीछे अच्छा खासा रीज़न होता है कि इंडस्ट्री में महंगाई बढ़ चुकी है या एड रेट्स बढ़ चुके हैं, एक अलग टाइप का इन्फ्लेशन आ गया है जो पर्टिकुलर इंडस्ट्री को ही अफेक्ट कर रहा है, तो इसलिए कंपनी को ये प्राइस मजबूरन बढ़ाना पड़ रहा है। बट अगर मैं डेटा एनालाइज करूँ तो पिछले एक दो सालों में एडवर्टाइजिंग इंडस्ट्री एकदम से इतनी महंगी नहीं हुई है जिसकी वजह से किसी कंपनी को अपने टीवी की प्राइस डबल करनी पड़ जाए। और अगर फिर भी डबल करी है तो आम जनता जिनके घर वो टीवी लगाए उनको पहले रेंट मिलता था पाँच हज़ार रुपये, फिर रेंट बढ़ा करके कर दिया सात हज़ार रुपये। तो I think अगर टीवी का प्राइस डबल हुआ है तो रेंट भी डबल हो सकता था, क्योंकि अब कंपनी के पास ज़्यादा पैसा आ रहा है, बट ऐसा नहीं हुआ। अगला जो फैक्ट है वो ये है कि अगर कंपनी के पास सच में इतना सारा हज़ारों करोड़ों रुपए का पैसा है, बैंडविड्थ है, सब रिसोर्सेज हैं, तो ये टीवी लोगों के घरों में क्यों लगे हैं? ये टीवी पब्लिक प्लेसेस पे, बड़ी-बड़ी होर्डिंग्स पे, मॉल्स वगैरह में भी तो लग सकते हैं, जहाँ पर एक टीवी को एक से ज़्यादा या दस से ज़्यादा लोग देख सकें। Which brings me to G pixels dot in. G pixels S gpixels का ऐसा कहना है कि आप अपना जो टीवी है वो दुकान में लगाएं या फिर किसी पब्लिक प्लेस पर लगाएं अगर आप लगा सकते हैं तो, क्योंकि ऑब्वियसली उनका कहना यह है कि एक टीवी को ज़्यादा लोग देखेंगे। बट अगेन वहाँ पर भी एक डाउट ये आता है कि उनके यूट्यूब चैनल पर हम गए तो उन्होंने छोटे-छोटे गाँव में छोटी-छोटी शॉप्स में वो टीवी लगवाया है, साफ-साफ देख के समझ आ रहा है वहाँ से। तो मेरा अगेन ये क्वेश्चन है कि एक बहुत छोटे गांव में जहाँ पे पर कैपिटा इनकम बहुत कम है, जहाँ पे गरीबी बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर अगर हम ऐसे बड़े-बड़े एड्स दिखाएंगे तो फिर से रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट वाला क्वेश्चन आ सकता है, जो मैंने आपको पहले ही बताया था। आगे बढ़ते हैं एक और मज़ेदार फैक्ट की तरफ। catchypixel डॉट कॉम ने हमें बोला कि एक बंदा अपने घर में मैक्सिमम 21 टीवी लगा सकता है। मुझे एक बात समझ नहीं आ रही है कि वो छः घंटे अपना एक टीवी नहीं देख रहा है तो 21 टीवी कौन क्या देखेगा और क्यों देखेगा और ये एडवर्टाइज़र को कैसे मदद करेगा अपना प्रोडक्ट मार्केट करने के लिए, ये मुझे समझ नहीं आ रहा है। मैं आपको ये बात भी बता देना चाहता हूँ कि आज तक कंपनी सबका पैसा देती हुई आई है। हर इंसान को महीने के एंड पे पहले पाँच हज़ार रुपये मिल रहे थे और अभी वो नई स्कीम के अकॉर्डिंग सात हज़ार रुपये मिल रहे हैं। तो मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ कि कंपनी गलत है या कंपनी ने पैसा नहीं दिया या मैं कंपनी के अगेंस्ट हूँ, मैंने ऐसे शब्द यूज़ नहीं करे हैं।
अब मैं आपको 2019 के एक बहुत बड़े स्कैम के बारे में बताना चाहता हूँ, जो इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग 4000 करोड़ का स्कैम है और इस आर्टिकल के अकॉर्डिंग 1300 करोड़ का स्कैम है। कंपनी का नाम है बाइक बॉट और ये कंपनी का मॉडल बड़ा सिंपल सा है, थोड़ा सा आपको डेजावू वाली फीलिंग आएगी। कंपनी कहती है लोगों से कि आप हमें बासठ हज़ार एक सौ रुपये दो, उस पैसे की हम खरीदेंगे एक बाइक जिसको हम टैक्सी की तरह चलाएंगे, यानी ओला बाइक या उबर मोटो की तरह चलाएंगे। और क्योंकि कंपनी आपकी बाइक चला रही है तो कंपनी आपको मंथली रेंटल देती रहेगी आपकी बाइक इस्तेमाल करने का, और कुछ सालों बाद जब वो स्कीम खत्म हो जाएगी तो कंपनी वो बाइक आपको पकड़ा देगी। इनफैक्ट जब आप बासठ हज़ार एक सौ रुपये देंगे तो कंपनी ये कहती है कि हम बाइक खरीद के बाइक के कागज भी आपको भिजवा देंगे, जो ऑब्वियसली आपके नाम पे होंगे। तो जब यह भांडा फूटा तो पता चला कि कंपनी ने सवा दो लाख लोगों से बासठ हज़ार रुपये ले रखे थे, कुछ ढाई हज़ार बाइक्स कंपनी ने रजिस्टर करवाई थी और कुछ सात हज़ार बाइक्स तो कंपनी ने अनरजिस्टर्ड ही चला रखी थी। और काफ़ी सारे कस्टमर्स के साथ कंपनी ने क्या किया, बासठ हज़ार रुपये लिए और उनको फर्जी कागज उनके नाम पे बना के भेज दिए। तो कस्टमर को ये लग रहा था कि उनके नाम पे बाइक खरीद ली गई है, बट कोई बाइक खरीदी नहीं गई थी। अब इस कंपनी ने काफ़ी महीनों तक अपने कस्टमर्स को वो प्रॉमिस्ड मंथली रेंटल दिया, बट दिक्कत क्या आती है, क्योंकि ये फर्जी स्कीम थी तो उस बाइक को असली में कोई चला नहीं रहा था, तो बाइक को ओला और ऊबर जैसे चलाने से जो रेवेन्यू आता है वो ऑलमोस्ट ना के बराबर था। तो कंपनी सिर्फ बासठ हज़ार रुपये पे डिपेंडेंट थी, नए नए लोगों से बासठ हज़ार रुपये उठाओ और पुराने एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को उन्हीं पैसों में से मंथली रेंटल देते जाओ। अब अब यहाँ पर नए कस्टमर जुड़ना अगर कम हो जाएंगे तो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स को जो मंथली रेंटल देना है वो टाइम पर कंपनी दे नहीं पाएगी। और जैसे जैसे ये स्कीम बड़ी हो रही थी, सवा दो लाख कस्टमर्स, तो उनको मंथली रेंटल देना बहुत मुश्किल होता गया। और अल्टीमेटली मिस्टर संजय भाटी ने खुद जाकर सरेंडर कर दिया, ये बोल दिया कि हमने स्कैम किया है। अब जिन जिन लोगों ने कंपनी को बासठ हज़ार एक सौ रुपये दिए बाइक के बदले में, उनको शुरुआत के कुछ महीनों में तो पैसा मिलता गया, हो सकता है काफ़ी सारे लोगों को पूरा पैसा रिकवर भी हो गया, उसके बाद उनका प्रॉफिट आना भी स्टार्ट हो गया। बट जिस दिन ये कंपनी का भांडा फूटा होगा उस दिन या उससे एक दो महीने पहले जिन जिन लोगों ने कंपनी को बासठ हज़ार एक सौ रुपये दिए थे उनके पूरे पूरे पैसे डूब गए। वहां पर उन लोगों को इन्वेस्ट करने से पहले कंपनी के बारे में प्रॉपर रिसर्च करनी चाहिए थी, जो सैडली उन्होंने नहीं करी। इसका बहुत बड़ा रेड फ्लैग मैं आपको बताता हूँ। आप उबर ओला का एग्जाम्पल लीजिए। उबर ओला दो जगह मार्केटिंग करते हैं। एक तो कस्टमर सेगमेंट, जहां पे हम जैसे लोगों को वो एड दिखाकर ये बताते हैं कि उबर ओला नाम की एक बाइक टैक्सी ऐप है जहां पर आप अपनी राइड बुक कर सकते हो एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। और दूसरा जो उनका मार्केट सेगमेंट है वो है ड्राइवर्स वाला। वो ड्राइवर्स को एड दिखाकर ये बोलते हैं कि आप हमारे साथ जुड़िए, उबर ओला बाइक चलाइए और पैसा कमाइए। बट बाइक बॉट के केस में ऑफलाइन पैम्फलेट्स या सोशल मीडिया के थ्रू सिर्फ एक ही टाइप के लोगों पे फोकस किया जा रहा था कि आप बासठ हज़ार एक सौ रुपये दीजिए, बाइक खरीदिए, वो बाइक कंपनी टैक्सी की तरह चलाएगी और आपको मंथली रेंटल देगी। कहीं भी कंपनी ने कस्टमर्स की तरफ मार्केटिंग करके कस्टमर को ये बताया ही नहीं है कि हम बाइक बॉट नाम से एक बाइक टैक्सी ऐप है, आप हमारी ऐप में राइड बुक कर सकते हैं और आप इसके थ्रू भी एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। या करा होगा तो बहुत ही सटल लेवल पे करा होगा। तो इन्वेस्टर के मन में ये डाउट आना चाहिए था कि मैं इस कंपनी को बासठ हज़ार रुपये अगर दे रहा हूँ तो इस कंपनी के पास इनफ कस्टमर हैं वो बाइक को चलाने के लिए। खैर छोड़िए, मेरा काम था 2019 की आपको खबर बताना। तो I am in no way claiming कि catchy pixel या gpixels डॉट इन ऐसा इंटेंशन रखते हैं। और जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि catchy pixel और gpixels डॉट इन अपने अपने कस्टमर्स को हर महीने प्रॉमिस्ड रेंटल अभी तक देती आ रही है। तो मैं कहीं भी किसी कंपनी के अगेंस्ट नहीं हूँ, मैंने सिर्फ एक business model एनालाइज किया, कंपनी एनालाइज करी, जो डाउट्स एज एन इन्वेस्टर आए वो आपके सामने रखे और ओपिनियन शेयर नहीं किया है। ये वीडियो यहीं खत्म करते हैं, हम मिलते हैं बहुत ही जल्द आपसे एक और नए वीडियो में। मेरा नाम था मनदीप और आप देख रहे थे Labour Law Advisor.